आज संत वाणी में गुरु रामदास जी का एक शब्द लेने जा रहे हैं। गुरु रामदास जी का जन्म 1534 ईस्वी में हुआ और 1581 ईस्वी तक पंजाब की धरती पर गुरु रामदास जी अपना गीत गाते रहे। कहते हैं गुरु रामदास, तू करता सचियार मैडा साईं। तू करता, कहते हे गोविंद, तू करता पुरुष है, तू ही सब करने वाला है, बाकी सब लोग तुम्हारे ही माध्यम हैं, लेकिन तू ही असली करता पुरुष है। सभी कर्मों के पीछे तुम्हारा ही हाथ है। जिसके लिए बंगाल के भक्त संत राम प्रसाद कहते हैं, तोमार कर्म तुमी करो माँ। ऐ माँ, गोविंद को माँ कह रहे हैं, तोमार कर्म, ये सारे कर्म तुम्हारे हैं, आ तुम ही करो माँ, और करने वाले तुम ही हो। सकली तुम्हार इच्छा, ये जो भी कर्म हो रहा है ये सब तुम्हारी इच्छा से हो रहा है। उसी बात को कहते हैं कि तू करता, तू ही करता पुरुष है। गुरु नानक देव जी भी यही कहते हैं, एक ओंकार सत्यनाम करता पुरुष। परमात्मा क्या है? एक ओंकार, परमात्मा एक है और वह ओंकार है और वही करता पुरुष है। न केवल उसने सृष्टि का निर्माण किया, बल्कि सृष्टि में जो भी कर्म चल रहे हैं उसके पीछे गोविंद का ही हाथ है। कहते हैं गुरु रामदास, तू करता सचियार मैडा साई, तू करता पुरुष है और तू सच्चा पुरुष है, तू ही सच्चा है और मेरा स्वामी है। बड़ा नाज है, बड़ा गर्व है। हर भक्त को भगवान पर बड़ा गर्व होता है कि मेरा स्वामी साक्षात गोविंद है, मैं मामूली चाकर नहीं, मैं मामूली नौकर नहीं, मैं तो गोविंद का चाकर हूँ, हम चाकर गोविंद के। तो कहते हैं कि सच, और बाकी जो स्वामी होते हैं असली स्वामी नहीं है, और गोविंद तो सच्चा स्वामी है। जिसके लिए धरनीदास कहते हैं, सोई प्रभु पक्का और मैं अति कच्चा। कहते हैं मेरा स्वामी पक्का है, सत्य है, सच्चा है, और मैं अति कच्चा, मैं तो कच्चा हूँ, मैं तो नौ सिखुआ हूँ, हम हमें तो अनेक कमी हो सकती है। कहते हैं मैं झूठा मेरा साहेब सच्चा। माना कि मैं झूठा हूँ, लेकिन मेरा साहेब, मेरा स्वामी सच्चा है, और यही मेरी बड़ियाई है, यही मेरा गौरव है, यही मेरी गरिमा है कि मैं ऐसे वैसे का नौकर नहीं हूँ, मैं तो उस गोविंद का नौकर हूँ जो सच्चा स्वामी है।
कहते हैं गुरु रामदास, जो तो भावे सोई थीसी। हमें पता है जो तुमको भाएगा बस वही होगा, जो तुम्हारा किया ही ठहरेगा, बाकी हमारा किया कोई ठहरने वाला नहीं है। जो तो भावे सोई थीसी, जो तुम्हें रुचेगा वही होगा, और जो तू देही सोई हम पाई। और जो तुम हमें दोगे परिणाम के रूप में, फल के रूप में, करने के लिए ठीक है, हम तुम्हारा माध्यम बन करके नाना प्रकार के कर्म करेंगे, लेकिन वास्तव में जो फल है वो तो तुम्हारा ही उपहार है, वो तो तुम्हारा ही अनुदान है, और जो तुम दोगे वही हमको मिलने वाला है। इस बात को गुरु अर्जुन देव जी बड़े प्यारे अंदाज में कहते हैं, तन धन तेरा तू प्रभु मेरा। कहते ये तन तुम्हारा, ये जीवन तुम्हारा, ये मेरे पास जो धन है ये भी तुम्हारा, लेकिन तू हमारा है। भक्तों ने किस तरह भगवान को फुसलाया है, देखो तो सही। कहते कि ये तन तुम्हारा और ये धन तुम्हारा, ये जीवन तुम्हारा, लेकिन तू हमारा है, तो जो हमने दिया था वह भी अब मेरा हो गया, क्योंकि जब मेरा स्वामी ही हमारा हो गया तो सब कुछ हमारा हो गया। तन धन तेरा तू प्रभु मेरा, हमरे वश कछु नहीं। और क्या हमारे वश में तो कुछ है ही नहीं, सब तुम्हारे वश में है। और ज्यों ज्यों राखई त्यों त्यों रहना, ये बड़ी बात है, ये परम स्वीकार है। जाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए, सीताराम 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 कहिए। ज्यों ज्यों राखई त्यों त्यों रहना, आ तेरा दिया खाई। जो भी हम भोजन करते हैं, जो भी हम पाते हैं, वो सब तो परमात्मा का ही दिया हुआ है। कहते हैं गुरु रामदास, सब तेरी तू सबनी धियाइया, और ये सब कुछ तेरा है, ये सृष्टि तुम्हारी, ये संसार तुम्हारा है, हमारा जीवन तुम्हारा है, सब कुछ तुम्हारा है, और तू सबनी धियाइया, और तू सबका ख्याल रखता है। जैसे हम परिवार में बच्चे हैं तो सब कुछ माता पिता का है, लेकिन माता पिता बच्चों का संभाल करते हैं। ठीक ऐसे ही हम तुम्हारे बच्चे हैं, सब कुछ तुम्हारा है और तुम हमारा ख्याल करते, तो हमें चाहिए क्या? कहते हैं जिसनो कृपा करही तिन राम तिन नाम रतन पाई। लेकिन जिस पर प्रभु कृपा करता है, कैसे पहचान हो किस पर प्रभु कृपा करता है और किस पर नहीं करता है? जिस पर वो कृपा करता है उसको नाम रतन धन देता है, ओंकार का धन दे देता है, ओंकार का ज्ञान दे देता है। राम रतन धन जिसको संतों ने कहा है, तो जिसको ओंकार का ज्ञान हो जाए वो समझना कि वो प्रभु का विशेष कृपा पात्र है। जिसके लिए संत मीरा कहती है, मैंने राम रतन धन पायो, मैंने राम रतन धन पा लिया। ये जो ओंकार का ज्ञान है इसी को राम रतन धन कह रही है। अब वस्तु अमोलक दी मेरे सतगुरु। किसने ये राम रतन धन दिया? सतगुरु के सिवा और देवी कौन सकता है? करी कृपा अपनायो, और इस तरह मेरे गुरु ने, मेरे गोविंद ने मुझे अपना बना लिया।
कहते हैं गुरु रामदास, गुरुमुख लाध और मनमुख गंवाइया। इस नाम रतन धन को, राम रतन धन को कौन पाता है? गुरुमुख पाता है, सदशिष्य पाता है। किसके माध्यम से पाता है? सदगुरु के माध्यम से पाता है। और मनमुख गंवाइया, जो मनमुखी होता है, जो मनचाही करता है, वो ये अपना धन जो हमारे भीतर ही है इसको गंवा देता है और ऐसे ही हाथ मलते हुए विदा हो जाता है यहाँ से। जिसके लिए संत दादू कहते हैं, घट घट राम ही रतन है। सबके भीतर ये राम रतन धन छुपा हुआ है। आ दादू लखे न कोई, लेकिन दादू कहते हैं किसी को दिखाई नहीं पड़ता है। और सतगुरु शब्दों पाइए, लेकिन सदगुरु मिल जाए और सदगुरु का उपदेश मिल जाए तो सदगुरु के शब्द से हम उस राम रतन धन को पा लेते हैं। और सहजे ही गम होई, फिर तो ओंकार में सहज ही प्रवेश हो जाता है। कहते हैं गुरु रामदास, आ तुद आप बिछोड़िया आप मिलाइया। तुम्हारी इच्छा से हम तुमसे अलग हो गए हैं, जीवात्मा के रूप में हम अलग हो गए हैं। और जब तुम्हारी कृपा होगी, जब तुम चाहोगे तो फिर हम तुमसे मिलते हैं, तुम्हारा दर्शन करते हैं, तुम में प्रवेश करते हैं समाधि के माध्यम से, सिमरन के माध्यम से, ध्यान के माध्यम से। कहते हैं गुरु रामदास, और जिसनो तू जान रही सोई जन जाने। और जब तुम्हारी इच्छा होती है कि ये बंदा ये इस ज्ञान को प्राप्त करे, मेरे, मेरा अनुभव करे, मेरा ज्ञान प्राप्त करे, तो फिर वो जान जाता है तुमको। तुलसीदास जी भी कहते हैं कि सो जानत जेहु जिन देहु जनाई, वही तुम्हें जानता है। जो तुम खुद अपनी इच्छा से जिसको वो तुम ज्ञान देना चाहते हो, जिसनो तू जान ही और सोई जन जाने। जो तुम चाहते हो कि कौन जाने, जिसको चाहते हो वही तुमको जान पाता है। कहते हैं गुरु रामदास, हरिगुण सदही आखि अखाड़े, सदगुरु सदही आखि बखाने। और फिर जो तुम्हें जान लेता है, तुमसे उसको प्रेम हो जाता है और हमेशा तुम्हारे सुमिरन में जीता है। जब भी गुण गाना शब्द संतवाणी या गुरुवाणी में आता है तो उसका अर्थ होता है सुमिरन करना। और कहते हैं गुरु रामदास, जिन हरि सेविया तिन सुख पाया। लोग संसार में सुख की तलाश करते हैं, नहीं, संसार में सुख नहीं मिलता है। जो गोविंद को प्रेम करता है, गोविंद की भक्ति में जीता है, वही आनंद को प्राप्त कर सकता है। और सहजे ही हरि नाम समाइया, फिर तो सहज ही हरि नाम में, गोविंद में उसका प्रवेश हो जाता है। कहते हैं गुरु रामदास, तू आपे करता तेरा किया सब होई। तू स्वयं करता पुरुष है और तेरा किया ही सब होता है। बाकी जो भी करते हैं वो वास्तव में वो ठहरता नहीं है, तेरा किया ही वास्तव में ठहरता है। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, सब में ही सच्चा एको सोई। सबके भीतर वो परमात्मा आत्मा के रूप में विद्यमान है। तो वो कहते हैं कि सब में ही सच्चा एको सोई, आ तिसका किया सब कुछ होई, और उसी का किया संसार में इस सृष्टि में ठहरता है।
कहते हैं गुरु रामदास, तुद बिन दूजा अवर न होई। और कहते हैं कि जो तुम चाहते हो वही होता है, तुम्हारी इच्छा के विरुद्ध यहाँ पत्ता भी नहीं हिलता है, पत्ता भी नहीं डोलता है। कहते हैं इस बात को गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, तुद बिन दूजा अवर न कोई, और सब तेरा खेल अखाड़ा जी। कहते हैं कि वास्तव में कि ये तुम्हारे कृत्य के सिवा, तुम्हारे कर्म के सिवा ही नहीं, तुम्हारे अतिरिक्त भी कोई यहाँ पर नहीं है। तुद बिन दूजा अवर न कोई, और सब तेरा खेल अखाड़ा जी। ये सारी दुनिया तुम्हारे खेल का मैदान है, तुम एकमात्र खिलाड़ी हो। रावण बन करके तुम ही सीता को चुराते हो और राम बन करके तुम ही रावण का संहार करते हो। खेले रघुपति अथवा रावण, चल रहा वही पत्ते बावन। ये देखते हो ना, ताश खेलते हैं लोग, इधर से भी पत्ता फेंकते हो और उधर से भी पत्ता, एक ही आदमी दोनों तरफ से खेल खेलता है। गोविंद करीब करीब ऐसा ही है, एकमात्र खिलाड़ी वही है जो दोनों तरफ से खेल खेल रहा है। कहते हैं गुरु रामदास, और तू करी करी वेख ही। कहते हैं गजब की बात कह रहे हैं, जैसे मूर्तिकार मूर्ति का निर्माण करके उसको निहारता है, जैसे चित्रकार चित्र को बना करके उसको देखता है प्यार से, जैसे गीतकार गीत को की रचना करके स्वयं ही मुग्ध हो जाता है अपने गीत पर, ऐसे ही गोविंद सृष्टि को बना करके इस सृष्टि को निहारता है और निहार निहार करके स्वयं मुग्ध हो जाता है। जिसके लिए गुरु नानक देव जी कहते हैं, आपे वेखे आपे बिगसे आपे नजरी करे। कहते हैं कि वह स्वयं ही इसको देख रेख करता है, निहारता है और स्वयं इसको इसको विकसित करता है, और आपे नजर ही करे और स्वयं ही अपने अपनी कृपा करके इसका लालन पालन करता है। और जो कुछ करना सो करी रही और न करना चाहिए, जो भी करना ज़रूरी है और वो गोविंद स्वयं ही करता है, और न करना चाहिए, और किसी के द्वारा कुछ होता नहीं है। कहते हैं गुरु रामदास, जान ही सोई जन नानक आ गुरुमुख प्रगट होई। कहते हैं गुरु उपदेश से ही तो प्रकट होता है, बिना गुरु की मदद के, बिना गुरु की सहायता से ब्रह्म ज्ञान घटित नहीं हो सकता। जिसके लिए गुरु तेग बहादुर कहते हैं, नानक कहत मुक्ति पंथ यह। नानक देव जी कहते हैं गुरु तेग बहादुर जी के माध्यम से कि ये बात जो तुमको कहता हूँ यही मुक्ति का मार्ग है, और गुरुमुख होई तुम पावही। केवल गुरुमुख होकर के, किसी सदगुरु का सदशिष्य होकर के ही तुम मुक्ति का यह पंथ पा सकते हो, आत्मज्ञान को उपलब्ध हो सकते हो, ब्रह्म ज्ञान को उपलब्ध हो सकते हो। संत वाणी को हम यहीं विराम देते हैं।
नॉलेज।